नमस्कार, एक बार पुनः हाजिर हूं मैं एक नई पाम की वीडियो के साथ आपके ही अपने चैनल GO vlogs पे। अगर हम इस हथेली पे एक नज़र करते हैं तो देखिएगा, हथेली में जो धन की रेखा है वो रेखाएं बहुत अच्छी है। आपकी धन की रेखा देखें तो जो आपकी ये जीवन की लकीर है, जो आपकी ये मस्तिष्क की लकीर है और जो आपकी ये हृदय की लकीर है और जो भाग्य की लकीर है, इन सभी लकीरों से मिलकर के एक एम की आकृति यहाँ पे बनती हुई दिखाई दे रही है। निश्चित ही जो आपके इष्ट देव है वो भगवान शंकर और माँ पार्वती है। दूसरी बात, जब भी किसी व्यक्ति की हथेली में इस तरह का साइन होता है तो ज़्यादातर मामलों में ये देखा गया है कि धन के मामले में विशेषतर पैंतीसवें से लेके और पचपनवें वर्ष तक अगर ग्रह नक्षत्र भी ठीक रहे, विशेषतर बृहस्पति और सूर्य और शुक्र, ये तीन ग्रह अगर पुष्ट रहते हैं तो पैंतीसवें से लेके पचपनवें वर्ष तक व्यक्ति अच्छा खासा धन कमाता है। और धन में बढ़ोतरी तब ज़्यादा होती है जब व्यक्ति का विवाह हो जाता है, उसके बाद व्यक्ति ज़्यादा प्रोग्रेस कर पाता है। अब वर्तमान स्थिति अगर यहाँ पे देखी जाए तो देखिएगा, वर्तमान स्थिति में जो आपका धन का ग्रह है बृहस्पति हल्के रूप से शनि से युक्ति बनाता हुआ शनि की तरफ जो है झुकाव इसका दिखाई दे रहा है। जिस रूप में धन आना चाहिए था, धन तो है, ऐसा नहीं है कि बिल्कुल किसी से हाथ फैलाना पड़े, ये स्थिति कभी नहीं आएगी। धन आएगा, अच्छा खासा आएगा, सुंदर रूप से हमेशा बना रहेगा, लेकिन थोड़ा सा ये परेशानियां देती है क्योंकि ये शनि की तरफ जो है युक्ति बना रहा है। दूसरी बात, अगर आपका हम शुक्र का क्षेत्र देखें तो आपके व्यक्तित्व के मामले में, नई चीज़ों के प्रति रुझान के मामले में और पर्सनालिटी को मेंटेन करने के मामले में और विलासिता के मामले में ये अव्वल स्थिति में बैठा हुआ है। लेकिन बृहस्पति से ज़्यादा उभार लिए है तो कहीं ना कहीं ये मानसिक परेशानी को जन्म देता है और अपने से विपरीत के प्रति भोग संबंधी विचारों को उत्पन्न करता है और बाह्य आकर्षण में व्यक्ति ज़्यादा आकर्षित हो जाता है। और साथ में अगर चंद्रमा भी अधिक बली हो जाए, सामान्य से थोड़ा भी ज़्यादा बली हो जाए, तो मानसिक परेशानी को निश्चित रूप से, और जो व्यक्ति को प्रगति करना चाहिए था, जो योग्यता है व्यक्ति के अंदर और जो क्वालिटी है, चाहे नौकरी कर रहे हो चाहे व्यवसाय कर रहे हो, उतनी प्रगति नहीं हो पा रही है वर्तमान समय में। उसका कारण है आपका कमज़ोर सूर्य। कमज़ोर सूर्य होने की वजह से जितना आप वर्तमान में मेहनत कर रहे हैं, जितना परिश्रम कर रहे हैं, उस परिश्रम और उस मेहनत करने के बावजूद भी वो फैलाव, वो विस्तार नहीं मिल पा रहा है और आपकी मेहनत का, आपके परिश्रम का पूरा श्रेय, पूरा क्रेडिट नहीं मिल पा रहा है। काम जिस तरह से स्मूथ तरीके से बनने चाहिए थे, वो काम यहाँ पे बनते हुए दिखाई नहीं दे रहे हैं। दूसरी स्थिति अगर हम हथेली के देखें, देखिएगा ये आपकी जो भाग्य रेखा है और मस्तिष्क रेखा है और व्यापार की रेखा है, वो राहु पर एक त्रिकोण बनाती हुई दिखाई दे रही है और बहुत कम लोगों के हाथ में होता है ये। ये शेयर से, सट्टे से अचानक धन लाभ भी दिलाता है और जिस व्यक्ति की हथेली में ये होता है, निश्चित रूप से देखने को मिला है कि ऐसा व्यक्ति खर्च से ज़्यादा अर्निंग करता है। और राहु जो है उत्तम भाग में इसे माना जाता है। राहु यहाँ पे अच्छे परिणाम देता है। और एक चीज़ थोड़ी सी समझने की कोशिश करें, लेकिन आपको उतना अच्छा परिणाम नहीं मिल रहा है, इसका कारण मैं बताता हूँ, लेकिन आगे मिलेगा। पचपनवें वर्ष से देखना आप, आपका परिणाम ये राहु बदल देगा। देखिएगा, अगर राहु अगर अच्छा हो तो आदमी फिल, फिल्मी दुनिया में खूब सफलता पाता है, क्योंकि जो ग्लैमर है ना, और जो ग्लैमर का वर्ल्ड है ना, जो चकाचौंध है, जो रूप बदलने का गुण है, वो राहु के पास है। राहु अगर आपकी कुंडली में या आपकी हथेली में अच्छा हो तो व्यक्ति, चाहे वो महिला हो या पुरुष हो, बहुत बड़ा अभिनेता, अभिनेत्री या नेता होता है। राहु अगर अच्छा होता है तो व्यक्ति कई सारी भाषाएँ बोलना जानता है। राहु अगर अच्छा हो तो व्यक्ति को समुद्र की यात्राएँ करने का मौका मिलता है और कभी-कभी लोग विदेश की यात्राएँ करते हैं। कभी-कभी लोग खुफिया विभाग में होते हैं, बड़े अच्छे ज्योतिषी होते हैं, बड़े अच्छे तंत्र मंत्र के जानकार होते हैं, क्योंकि ये राहु है, ये रहस्यमय ग्रह है। राहु अच्छा हो तो ऐसे लोग जमीन से उठकर आसमानी में पहुँच जाते हैं, ऊंचाइयों की वो सीमा तय करते हैं जो आप सोच भी नहीं सकते।
लेकिन यही राहु खराब है, आपकी हथेली में नहीं है, लेकिन किसी व्यक्ति की हथेली में ये खराब है तो ऐसे बीमारियाँ भी पकड़ती हैं जो आप सोच भी नहीं सकते हैं कि बीमारी कहाँ से आई, क्यों आई और इसका समाधान क्या है, ये पता नहीं चलता है। राहु गोपनीय बीमारी पैदा करता है और उसी बीमारी में जातक की समाप्ति हो जाती है। राहु आपका बहुत सुंदर है, अच्छे फायदा यहाँ पे आपको देगा, लेकिन राहु के साथ साथ और ग्रह भी अच्छे होने चाहिए। अगर राहु के साथ जैसा आपका सूर्य जो है पुष्ट नहीं है, सुंदर नहीं है, तो कितनी भी मेहनत करे, जब तक सूर्य फलादेश में नहीं आता है तब तक विस्तार नहीं मिल सकता है, तब तक आपकी मेहनत का और आपकी परिश्रम का पूरा श्रेय, पूरा क्रेडिट नहीं मिल सकता है। काम बनते बनते व्यक्ति के रह जाते हैं क्योंकि सूर्य प्रबल नहीं है। वहीं अगर आपका बुध देखा जाए तो कमजोर स्थिति में बैठा हुआ है, और जब बुध थोड़ी सी भी कमजोर स्थिति में बैठता है, यदि व्यापार कर रहे हो तो वर्तमान में थोड़ी व्यापार की स्थिति उतनी सुंदर, उतनी अच्छी नहीं रहती जितनी जैसा राहु है। राहु बिल्कुल आपका चमकदार है, ग्लैमर को अट्रैक्ट कर रहा है। राहु के जैसे अगर थोड़ा सूर्य और आपका बुध भी इस तरह से दे दे तो निश्चित तौर पे चकाचौंध की दुनिया में बहुत अच्छी प्रसिद्धि पा सकते हैं। जो भी बिजनेस आप करेंगे, चाहे नौकरी करेंगे, उसमें बहुत नाम और बहुत धन रह सकता है। लेकिन बुध अगर इस तरह, सूर्य इस तरह से हो, आँखों संबंधी परेशानियाँ, त्वचा संबंधी परेशानियाँ और कहीं ना कहीं हड्डियों संबंधी परेशानियाँ भी ये देता है। और आपका चंद्रमा थोड़ा सा भी ज़्यादा हो तो थोड़ा मानसिक परेशानी ज़्यादा देता है और शरीर का जो हार्मोनल सिस्टम है उसमें एक हल्के रूप से गड़बड़ रहता है या पाचन तंत्र में कमी देखने को मिलती है। बृहस्पति अगर आपका बुध इस तरह से हो तो वाणी की जो शक्ति है वो उतनी प्रभावशाली नहीं रहती है। दूसरी बात, अपनी बातों को व्यक्ति प्रभावशाली ढंग से रख नहीं पाता है। और राहु, ये अगर आपका बुध थोड़ा कमजोर स्थिति में हो तो वर्तमान समय में व्यक्ति व्यापार के क्षेत्र में मध्यम स्थिति में रहता है। लेकिन देखिएगा, मस्तिष्क रेखा से एक रेखा यूँ निकल करके बुध की ओर ही जा रही है। जैसे ही बुध प्रबल स्थिति में आता है वैसे ही ये दोनों रेखाएँ व्यापार के क्षेत्र में विशेषतर अगर आप काम कर रहे होंगे तो पचपनवें वर्ष से अच्छा खासा फल ये आपको देगा और निश्चित देगा, क्योंकि आपका राहु भी प्रबल है, आपकी रेखाएं भी प्रबल हैं, जो उन्नति की रेखाएं हैं, जो आपकी जो है डेवलपमेंट की रेखाएं हैं, जो बुध की ओर जा रही है, आपकी प्रोग्रेस को ये बढ़ा रही है। बुध के प्रबल होने पे अचानक जो है, चाहे आप नौकरी कर रहे हो चाहे आप व्यवसाय कर रहे हो, बहुत बड़े लाभ की ओर ये ले जाती हुई यहाँ पे दिखाई दे रही है। और स्वास्थ्य के मामले में भी बहुत अच्छा रहने वाला है, लेकिन अभी छोटी मोटी चीज़ें रहेंगी, बहुत बड़ी यहाँ पे स्वास्थ्य के मामले में खराबी नहीं दिखाई दे रही है। वहीं अगर हम देखते हैं, देखिएगा आपकी हथेली में विशेषकर अगर यहाँ पे देखा जाए तो जो सूर्य की रेखा है वो रेखा ये आपकी भाग्य रेखा है और यहाँ से जो है बारीक स्थिति में बहुत कम दिखाई पड़ रही, पर इस तरह से सूर्य की रेखा जा रही है, बिल्कुल बिल्कुल मृत अवस्था में है। लेकिन इस रेखा का मैं उपाय दूंगा विशेषकर, इस रेखा को आप करने की कोशिश करें, तब वर्तमान समय और आने वाले समय जब ये पुष्ट और सुंदर स्थिति में आएगी तब अपने आप को देखेगा आप कहाँ थे और कहाँ हैं, और ठीक पचपनवें वर्ष में देखेगा। ये भाग्य रेखा की गुणों में वृद्धि कर उसकी शक्ति को दुगुनी करती है और रेखा जितनी स्पष्ट होती जाएगी, सुंदर होगी, आपकी उन्नति का क्षेत्र उतना ही विस्तृत होगा और आपकी डेवलपमेंट, आपकी उन्नति, आपकी प्रोग्रेस भी अधिक होगी। ये निश्चित तौर पे यहाँ पे देखने को मिल रहा है। वहीं देखें तो जो आपकी भाग्य की लकीर है, चंद्रमा क्षेत्र से इसका प्रभाव पड़ता हुआ दिखाई दे रहा है और भाग्य रेखा लंबी है। भाग्य रेखा का लंबी होना जीवन में निरंतर प्रगति के योग बनाती है और निश्चित तौर पे जीवन काल में वाहन का सुख ऐसे व्यक्ति को मिलता ही मिलता है और ज़्यादातर मामलों में मकान का सुख भी मिलता है, घर का सुख मिलता है और व्यापार का सुख निश्चित तौर पे किसी न किसी रूप में मिलता है। हाँ, थोड़ा ये संघर्ष ज़्यादा कराती है क्योंकि चंद्र का इसमें प्रभाव पड़ता है, लेकिन चंद्र का जब प्रभाव पड़ता है, चंद्र अपनी स्थिति में अच्छी रहता है तो आमदनी भी अच्छा करवाता है, सुंदर करवाता है। यहाँ पे कनिष्ठा उंगली देखें, जो सबसे छोटी उंगली है, लंबवत खड़ी है और किसी भी उंगली की तरफ मुड़ी हुई यहाँ पे नहीं है, सीधी अवस्था में है। अपने बल पर आप कुछ करने वालों में से एक है और कनिष्ठा उंगली इस तरह से अपनी जगह खड़ी है, किसी और उंगली की तरफ इसका झुकाव नहीं है।
निश्चित तौर पे ऐसा व्यक्ति स्वयं उद्यमी तो होता है, कुछ ऐसा कर जाता है या करने की फितरत में रहता है जिन अच्छे कार्यों के लिए लोग सदैव उसे याद रखें। और उंगली की जो लंबाई है सूर्य की उंगली के पहले पौरवे तक यहाँ तक पहुँचती हुई दिखाई दे रही है। ये अत्यंत श्रेष्ठ अवस्था है। अगर आपकी बुध की उंगली सबसे छोटी उंगली जिसे कनिष्ठा कहते हैं इस तरह से लंबी हो तो व्यक्ति निश्चित तौर पे या तो व्यापारी होता है या अधिकारी होता है। कुल मिलाकर अगर बात करें तो उच्च वर्ग का व्यक्ति होता है, श्रेष्ठ और सफल व्यक्ति होता है। लेकिन बुध पर्वत इस तरह से थोड़ा सा कम अवस्था में हो तो दरिद्रता की ओर ले जाता है। लेकिन यहाँ पे देखा जाए ये क्षेत्र उभरा हुआ है, छोटा काम भी करेंगे तो भी कहीं ना कहीं नाम पाने की इच्छा मन में हमेशा बनी रहेगी। और सूर्य पर्वत पे कहीं ना कहीं दो रेखाएं हैं, गजब की रेखा। ये पुत्र का सुख और विपुल धन का सुख देती है, लेकिन तब जब सूर्य पुष्ट और सुंदर अवस्था में हो। एक यहाँ पे देखें तो मेरे ख्याल से यश का एक चिन्ह बनता हुआ दिख रहा है। जब सूर्य यथावत स्थिति में आएंगे निश्चित रूप में अपने क्षेत्र में व्यक्ति तरक्की निश्चित रूप से करेगा। इस और यहाँ पे दिखाई दे रहा है। एक रेखा इस तरह से जारी है, एक रेखा इस तरह से जारी है और इस तरह से यहाँ पे भी चिन्ह बनता हुआ दिख रहा है। एक से ज़्यादा स्रोतों से आने वाले समय में या अभी भी हो सकता है आपको एक से ज़्यादा स्रोतों से धन का लाभ निश्चित रूप से मिलेगा और रहस्यमय विद्याओं की ओर भी आकर्षित होंगे। और जैसे जैसे उम्र बढ़ेगी अध्यात्म के क्षेत्र में जो है प्रगति निश्चित यहाँ पे दिखाई दे रही है। अगर रेखाओं की बात करूं तो आपकी हथेली में जीवन की रेखा सुंदर तरीके से इस तरह से और यहाँ पे और यहाँ पे देखा जाए इस तरह से बनती हुई दिखाई दे रही है। जीवन की रेखा साफ सुथरी है। जीवन निश्चित तौर पे से थोड़ा सा अगर संघर्ष रहे भी, थोड़ा सा मानसिक परेशानी रहे भी ग्रहों की वजह से, तो भी जीवन में प्रगति निश्चित है। दूसरी बात, परिवार के प्रति समर्पण की भावना है, बहुत केयर करने वाले हैं। और इस तरह से अंत में मछली का चिन्ह बनना इस बात का संकेत है कि व्यक्ति हमेशा क्रिएटिव रहेंगे। जैसे जैसे उम्र बढ़ेगी अचानक धन की, धन लाभ की प्राप्ति निश्चित तौर पर अपने कमाए हुए पैसों से निश्चित तौर पे ओल्ड एज में होने वाली है।
और विदेश यात्रा का भी ऐसे व्यक्तियों को लाभ मिलता है। वहीं अगर यहाँ से देखें मणिबंध से इस तरह से रेखाएं चलती हुई, यहाँ पे एक त्रिभुज भी बन रहा है, ये भी इसी ओर इशारा कर रहा है। और यहाँ पे जिस तरह का चिन्ह बन रहा है ये ये आपको धार्मिक प्रवृत्ति का बना रहा है। जैसे जैसे उम्र बढ़ेगी कहीं ना कहीं जो है अध्यात्म के क्षेत्र में प्रगति करेंगे, अच्छी खासी प्रगति करेंगे। और इसका मुंह ऊपर शनि की तरफ है तो धन में भी आने वाले समय में वृद्धि होगी। और एक रेखा जीवन रेखा से निकल करके बृहस्पति से युक्ति बना रहे हैं। अच्छी राइटिंग स्किल्स के साथ साथ नेतृत्व क्षमता के गुण भी यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं। आपकी मस्तिष्क रेखा देखें इस तरह से आ रही है, इसमें बुध का प्रभाव पड़ रहा है, लेकिन वर्तमान समय में बुध कमजोर स्थिति में है। व्यापारिक गुणों में वृद्धि तो कर रही है क्योंकि ये रेखाएं भी इसी ओर इशारा कर रही हैं, लेकिन कहीं ना कहीं वो लाभ की प्राप्ति नहीं हो पा रही है जिस लाभ की आपको आवश्यकता है, जिस लाभ के आप योग्य हैं। हृदय रेखा देखें तो बृहस्पति और शनि का प्रभाव पड़ रहा है, ये दिल से ज़्यादा सोचते हैं, लेकिन किसी का बुरा चाहने वाले व्यक्ति नहीं है, छल कपट से दूर रहने वाले व्यक्ति हैं, दृढ़ निश्चयी हैं, एक शानदार व्यक्तित्व के मालिक यहाँ पे देखे जा रहे हैं। और सबसे अगर एक पॉइंट की बात करूँ तो यदि आप कभी भी अपने जीवन में थोड़ी सी भी समस्या में आ जाते हो, थोड़ा सा भी जो है आर्थिक रूप से हो, संघर्ष के रूप में से हो, किसी भी रूप में हो, आपको ज़्यादा कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। आग आप भगवान शंकर की शरणागत हो जाइए, आपके सभी ग्रह नक्षत्र अपने आप सुदृढ़ होंगे। उनको एक मन से उनका जाप कर लीजिएगा। धन की जगह धन, प्रतिष्ठा की जगह प्रतिष्ठा, मान सम्मान की जगह मान सम्मान और तरक्की की जगह आपको तरक्की मिलेगी। मगर सिर्फ और सिर्फ भगवान शंकर की आराधना करें, भगवान शंकर का जाप करें, हाथ की रेखाएं स्वयं बदल जाएंगी, कुंडली के विचार, ग्रहों के विचार स्वयं बदल जाएंगे और प्रैक्टिकल रूप से आपको उसका फायदा दिखेगा। प्रैक्टिकल रूप से आपकी मन की इच्छाएं पूर्ति होंगी और जैसे जैसे उम्र बढ़ेगी आगे क्या होने वाला है स्वयं आपको अंदाज़ा होने लगेगा और मन की वो शक्ति प्रबल होती जाएगी और कहीं ना कहीं देखना वो सुकून आपको मिलेगा जो अब तक नहीं मिला है। आपके अगर अंगूठा देखें अच्छा खासा है, अपनी हितों की रक्षा करने वाला व्यक्तित्व तो आपका है और थोड़ा भावुक किस्म के भी व्यक्ति हैं, लेकिन जीवन काल में या तो मिल गया होगा लेकिन या अब मिलेगा। आपको अपने कमाए हुए पैसों से अपने घर का सुख निश्चित रूप से मिलने जा रहा है।
अगर बात करें तो ज़्यादातर मैंने आपकी हथेली का पूरा विश्लेषण करके आपको बता दिया है। इसके बाद भी कोई क्वेश्चन रह जाते हैं तो आप मुझे जो है व्हाट्सएप पे पूछिएगा, मैं उसका आंसर निश्चित तौर पे देने की कोशिश करूँगा और दूंगा। लेकिन देखिएगा, आपके सूर्य का, बुध का और शुक्र का और इसका उपाय ज़रूर दे रहा हूँ, इनको थोड़ा टाइम के लिए कर लीजिएगा। ग्रहों के उपाय करना बहुत ज़रूरी है और जो टाइम मैंने दिया है उस समय से अपने समय को देखिएगा कितना अच्छा रहने वाला है, कितना सुंदर रहने वाला है। हमेशा सकारात्मक सोच बना के रखिएगा। इस वीडियो में बस इतना ही। एक नई वीडियो के साथ पुनः उपस्थित होऊंगा। तब तक के लिए नमस्कार।